नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ विकास कुमार आईए करते हैं खबरों की शुरुआज सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर हेडलाइन्स स्पॉंसरड बाई भागलपूर सीटी डबलपर भागलपूर से एलक्ट्रिक इंजन के साथ दो ट्रेंड हुई रवाना यात्रियों में दिखा खासा उत्सा श्रावणी में लाकी तैयारी का जाई-जालेने प्रमंडली आयुक्त वंदना कीनी पहुची सुल्तान गंच बहतर वेवस्था करने के दिये निर्देश भारत तिबद मैतरी संग की ओर से तिबद धर्मगुरु दलाई लामा की मनाई गई जैन ती संगोष्ठी का हुआ आयोजन बाका में राजसू मंतरी राम नरायन मंडल ने चलाया भाजपा सदस्याता अभियान संगठन को और मजबूत करने की कही बात और तिलकामाजी भागलपूर विश्विद्याले में अर्थ शास्त्र विभाग के केंद्रिये वजट पर सेमिनार का हुआ आयोजन और अब खबरे विश्थार से भागलपूर में विध्यूती करन का कारे शंपन होने के बाद अब अलक्टरिक इंजन के साथ ट्रेनों का परिचालन शुरू हो गया है शनिबार को भागलपूर से दानापूर जाने वाली इंटर सिटी एक्सप्रेस एवा मुझफर पूर जाने वाली जनसेवा एक्सप्रेस पहली बार भागलपूर से अलक्टरिक इंजन के साथ रवाना हुई ट्रेन के एलक्ट्रिक इंजन से रवाना होने से पूर्व यात्रियों और रेल कर्मियों में खासा उत्सा देखा गया रेलवे अधिकारियों के अनुसार एलक्ट्रिक इंजन की उपलवधता के अनुसार अन्य ट्रेनों में एलक्ट्रिक इंजन लगाया जाएगा इससे फुरु भागलपूर से तीन जूल को विक्रम शिला एक्सप्रेस को भागलपूर रेल पहली बार एलक्ट्रिक इंजन के साथ रावाना किया था इस्टेशन अधिक छक्स समर कुमार सिंग ने कहा कि यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे कई कदम उठा रही है अगामी 17 जुलाई से शुरू होने वाले विश्व परसिद स्रावणी मेला को लेकर भागलपूर परमंडलिये आयुक्त वंदना किनी जिलाधिकारी पर्नब कुमार अपर समहरता राजे जहराजा सदर स्टियो आसिस नरायन सहित जिले के कई वर्ये अधिकारी ने मेला छे देश देते हुए कहा कि कामर्यों की शुरक्चावह सुविधा बिजली पानी शौचालय सहीत गंगा घाट पर अस्नान करने के दौरान शुरक्चा का इंतिजाम बहतर तरीके से करने का निर्देश दिया गंगा घाट में बांस वेरी केडिंग मजबूती के साथ करने का न तिब्बत के महान धर्म गुरू दलाई लामा के जन्म दिवस के अफसर पर शनीवार को भागलपूर के गांधी शांती पर्तिष्ठान केंदर में भारत तिब्बत मैत्री संग दुआरा समारों का आयुजन किया गया। करक्रम में भारत की भूराज नेतिक परिद्रिस में स्वायत्ता नहीं स्वतंतरता चाहिए विसय पर शंगोष्ठी का आयुजन हुआ। कर संगठन को और मजबूती परादान करने की अपील की। साथी कहा कि केंदर एवं राज्य सरकार दुआरा चलाई जा रही तमाम विकास योजनाओं का लाव लोगों को मिले। इसके लिए घर-घर तक कारकरतों को पहुचना होगा। इससे पूर्वी श्यामा परसाद मुखर जी एवं दीन दयाल उपध्याय के चित्र पर पुष्प अरपित कर वरिष्ट कारकरतों को सम्मानित किया गया। दिलका मांजी भागलपूर विश्विद्याले के अर्थ शास्त्र विभाग में शनीवार को केंद्रिय वजट पर सेमिनार का आयोजन किया गया। कारकरम की अध्यक्षता विभागा ध्यक्ष उदय परकाश शिना ने किया। इस दोरान सभी शिक्षकों ने बजट पर अपने अपने विचार व्यक्ष किये। विभागा ध्यक्ष परोफेसर उदय परकाश शिना ने कहा कि वर्तवान में केंद्रिय वित्मंत्री द्वारा पेश किये गए बजट में कि सौनों एवं मध्यम वर्गे लोगों का विशेश ध्यान रखा गया है। साथी ग्रामीन छेतर की महलाओं को आगे लाने का परियास किया गया है जिसे सभी वर्गों के साथ देश का विकास हो। लेकिन जो ग्रामीन पिछडी महिलाएं हैं उनको काफी आगे आना होगा और काफी महनत करनी होगी देश के राष्टियायों को बढ़ाने में और सभी वर्गों के विकास के साथ देश का विकास होगा यही इस बजट का मूल था। यह बजट जेंडर इन इक्वालिटीज को दूर करने वाला है। यह बजट वेमेन इंपावरमेंट को बढ़ाने वाला है। यह बजट किसानों का बजट है। जिलाधिकारी परनव कुमार के निर्देश पर शनीवार को कोटपा कानून के तहत तंबाकू उतपाद वेचने वाले नवाली के खिलाप अभियान चलाया गया। नाथनगर इलाके के विभिन छेत्रों में अंचलाधिकारी राजेश कुमार और नाथनगर पुलीस ने संयुक तुरूप से छापे मारी की। छापे मारी के दोरान दो नवालिकों को तंबाकू उतपाद बेचते हुए पकड़ जाने के बाद जुरुवाना वसुली की गई। साथ ही आगे से तंबाकू उतपाद नहीं बेचने की चेतावनी दी गई। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए आप बने रहे हैं सिल्क टीवी के साथ। झाल थे रहे हैं सिल्क टीवी के लिए पक्राद की चेतावना वसुली के लिए जाने के लिए एक बाद से तंबाकू रहे हैं साथ। बिरेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सिल्क टीवी बाका के रजोन में सडक पार करने के दोरान आटो ने छात्रा को टक कर मार दिया इस घटना में छात्रा की मौत मौके पर ही हो गई जबकि आटो में सवार कई यात्री घायल हो गया मिर्तक छात्रा की पाचान चक जावा निवासी विकास मंडल की वारवर्सिय पुत्री नेहा कुमारी के रूप में हुई है घटना के बाद मौके पर पहुचे परीजन और अस्थानिये लोगों ने मुख्य सड़क को घंटो जाम कर पुलिस परशाशन के खिलाप जम कर नारेवाजी करते हुए मुआवजे की मांग की घटना की सूचना मिलते ही सरकिल इंस्पेक्टर राजस कुमार मौके पर पहुचे और आपकरोशित लोगों को शांत कराया पुलिस आटो चालक को गिरपतार कर लिया है अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत के सदस्यों ने परिक्षा परिणाम में व्यापक गडवडी को लेकर शनीवार को कुलपती प्रोफेशर लीला चंदर सहा से मुलाकात कर मांगों से संबंदित ग्यापन सौपा चात्रों की समस्या को ध्यान में रखते हुए कुलपती ने 15 दिनों के अंदर समस्या समाधान की बात कही परदेश कारिसमिती सदस्य कुनाल पांडे ने कहा कि कई वरसों से BCA के रिजल्ट में गडवडी होती रही है लेकिन विस्विद्याले प्रहशाशन ने कभी इस परध्यान नहीं दिया इस बार 90 फिजदी छात्रों के रिजल्ट खराब हुए हैं अगर 15 दिनों के अंदर रिजल्ट में सुधार नहीं हुआ तो ABVP विस्विद्याले प्रहशाशन के खिलाप उग्र प्रधर्शन करेगी नवगचिया के गोपालपूर प्रखंड मुख्याले में 35 लाग की लागत से बन रहे मनरेगा भवन में काफी और नियमित्ता बरती जा रही है जिसको लेकर अस्थानिये लोग आक्रोसित होकर आंदोलन की चेताबनी दे रहे हैं शनिबार को मनरेगा भवन की छट धलाई का कारे चल रहा था भागलपूर आनंद राम धंढ़निया शरस्वती विद्या मंदिर में शनिबार को शिशुवाटी का अस्तर के बच्चों के लिए फ्रूट पार्टी का आयुजन किया गया फ्रूट पार्टी में बच्चों ने अलग-अलग फलों के बारे में जाना और सेवन भी किया आयोजन कर बच्चों को फलों एवं फ्रूट से होने वाले लाब के बारे में बताया गया। मनोच कुमार मिश्र ने कहा कि आज के समय में बच्चे फास्ट फूड अधिक पसंद करने लगे हैं जिससे स्वास्त पर बुरा फरभाव पड़ता है। इसको लेकर बच्चों को जागरूप किया गया। इस अफसर पर अनिता चोधरी, जागरती ठाकूर, पंकजोपा ध्याय, बविता वर्मा, समित कई सिक्चक, शिक्षिका, अभिवावक एवं काफी संख्या में माजूद थे। वहीं विद्या भारती द्वारा आयोजीत तीन दिवसिय चेत्रिय गणित कारिशाला का समापन शनिवार को हो गया। इस अफसर पर प्राधानाचारी मनोच कुमार मिस्र, संजीव जा, मदन मोहन, धिरज मिश्रा, पंकजुपा ध्याय समेत कई स्कुलों से आये गणित सिक्षक मजूद थे। अलप संख्यक चात्र चात्रों की शिक्षा के लिए सरकार द्वारा मदर्सों में प्रते एक वर्स लाखों रूपी एक खर्च किये जा रहे हैं जिससे मदर्सों में तालिम पाने वाले चात्र चात्रा वेहतर मुकाम हासिल कर सके। लेकिन सरकार के इस प्रियास का मजा खुद कुछ मदर्सा के मौलवी ही उड़ा रहे हैं। मदर्सा में कुल 11 मौलवी कारे रथ हैं मिड़े मिल भी मेन्यू के अनुसार नहीं दिया जाता है जिससे की बच्चे कुपोशन के सिकार हो रहे हैं। ग्रामिनों ने कहा कि व्यवस्था और मौलवी की मनमानी की शिकायत कई वार हेड मौलवी से की गई लेकिन कोई सुधार नहीं हुआ। फिलाल मदर्सा में 236 चात्रों का नामांकन है जबकि मदर्सा आने वाले चात्रों की संख्या महज साथ है। मौलवी एवं प्रभारी की मिली भगत से MDM राशी का लाव लेने के लिए सभी बच्चों की हाजरी बनाई जाती है। मदर्सा के अध्यक्ष उमर फारूक ने कहा की मौलवी और प्रभारी की शिकायत जिला शिक्षा पदादीकारी एवं जिला धिकारी से की गई है। बाका कटोरिया मुख्य मार्ग पर कार और टाटा मैजिक के बीज सिधी टकर में मैजिक सवार पांस रधालू घाल हो गया। जिसे अस्थानिये लोगों की मदद से इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि भागलपूर के गोराडी थाना छेतर के सियार गड निवासी गौतम शर्मा अपने परिवार के साथ पूजा करने देवघर जा रहा था। इस दोरान तुलसी वरन मोर के समीप देवघर की ओर से आ रही कार ने टाटा मैजिक में टककर मार दिया। और अंत में चलते चलते एक वार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर। भागलपूर से एलक्ट्रिक इंजन के साथ दो ट्रेंड हुई रवाना यात्रियों में दिखा खासा उत्सा। श्रावणी मेला की तैयारी का जय जालेने प्रमंडली आयुक्त वंदना कीनी पहुची सुल्तान गंच बेहतर वेवस्था करने के दिये निर्देश। भारत तिबद मैतरी संग की ओर से तिबद धर्मगुरु दलाई लामा की मनाई गई जैन ती संगोष्ठी का हुआ आयोजन। बाका में राजसु मंतरी राम नरायन मंडल ने चलाया भाजपा सदस्याता अभियान संगठन को और मजबूत करने की कही बात। और तिलका माजी भागलपूर्वी स्विद्याले में अर्थ शास्त्र विभाग के केंद्रिये बजट पर सेमिनार का हुआ आयोजन। फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही आप बने रहे हैं सिल्क टीवी के साथ तब तक के लिए नमस्कार। झाल झाल झाल